देख रहे हैं आपके साथ मैं हूँ बाबिता समाजवादी पार्टी के संस्तापक सदस्य आजम खार अविवार को लखनों में होने वाली समाजवादी पार्टी विदायक दल की बैठक में शामिल नहीं हुए जुसके बाद से अटकलों का बाजार भी गर्मा गया आजम खार अविवार को लखनों में होने वाली समाजवादी पार्टी विदायक दल की बैठक में शामिल नहीं हुए आजम खा के करीबी विदायकों ने भी इस बैठक से किनारा कर लिया जिसके बाद से ये बात तो साफ हो गई है कि आजम खार अखिलेश को लेकर जो बाते सामने आ रही है वाउपकी आजम अखिलेश से नारा चल रहे है in में कहीं न कहीं सच्चाई है हाला कि आजम इस सच्चाई से कितना भी बसते चले जाए और मीडिया के सामने कुछ भी बोले लेकिन सच्चाई यही है वही आजम खा के बैठक में शामिल ना होने पर कई तरह के संकेत भी मिले है सूत्रों की माने तो आजम खा सपा से जल्द ही अलग होने वाले है तब ही उन्होंने सपा से धीरे धीरे दूरी बनानी भी शुरू कर दी है साथी सूत्रों के हवाले से ये भी खबर सामने आ रही है कि चुनाव में आजम और सपा आमने सामने नजर आएंगे एक तरफ लोग सबा चुरावों को लेकर सभी पार्टिया तैयारियों में जुट गई है तो वहीं सपा में बढ़ रही अंदरूनी कलेश शुकम होने का नाम ही नहीं ले रही लेकिन इस बैठक में सपा विदायक आजम खा और उनके बेटे अब्दुल्ला आजम शामिल नहीं हुए इसको राजनितिक गलियारों में अखिलेश यादव से उनकी नाराजगी के रूप पे देखा जा रहा है हाला कि आजम खाने किसी भी तरह की नाराजगी से इंकार किया है वहीं इस पर जब मीडिया ने उनसे सवाल किया तो आजम खाने कहा कि आपसे ही नाराजगी की सूचना मिल रही है मुझे तो कोई वज़ा समझ भी नहीं आती दूसरी बात ये कि नाराज होने के लिए कोई आधार चाहिए मैं खुद ही निराधार हूँ तो आधार कहां से आएगा मेरा अपना ही कौन सा आधार है एक गरीब आदमी गली में रहने वाला ये पहली बार नहीं है जब आधम खान इस सपा से अलग होने के संकेत दिये हो वो कई बार इस बात को रख चुके है कि वो अब सपा का साथ नहीं चाते वहीं उनके सपा से दूरिया भी ये बात साथ बया कर रही है इसी बीच उनके उक्चुनाव को लेकर भी दिये गए बयान सी ये साथ समझा जा सकता है कि वो इन चुनावों के जरिये अपनी ताकत का एहसास अखिलेश को कराना चाते है और ये भी कि उनके कटने से सपा को कितना भारी नुकसान हो सकता है जिसका अंदाजा मुलायम सिंग यादव को भी है तभी तो वो संकत मौचुन के तोर पर अब एक्टिव हो गए है और आजम खा की नाराजगी को खत्म करने की कोशिशों में जुट गए है वही ये बात भी सामने आ रही है कि आजम खा के करीबी विधायक और समर्थक उन्हें विधाय सबा में नेता प्रतिपक्ष न्यूक्त करने की मांग भी कर रहे थे लेकिन सपा अध्यक्ष आखिलेश यादव ने लोग सबा से इस्तिफा देकर नेता प्रतिपक्ष की कुर्सी समभाली जिसको लेकर भी आजम खा की नाराजगी चौल रही है अब इन बातों ने जोर पकड़ लिया है कि आजम खा तो कोई और पार्टी जॉइन कर सकते हैं या फिर श्रेपाल के साथ मिलकर अपनी अलग पार्टी बना सकते हैं अब देखते रहे क्यापिटल टीवी नमसकार